Hey hi, you should thank me for this video. क्यों? क्योंकि ये जो पोर्शन है ना books and authors का, not about current affairs, about Indian history. इस वीडियो में हम हिस्ट्री के सारे पहलू की बुक्स को कवर करने वाले हैं, चाहे वो एंशिएंट हो, चाहे वो मिडाइवल हो या मॉडर्न हो। मॉडर्न की भी बुक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती हैं, है ना। इनकी पूरी की पूरी लिस्ट आज इसी वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। ये हर एग्जाम में पूछा जाता है, प्लस एक, अ, सिंगल कंपाइलेशन मिल जाता है ना, तो चीज़ें याद रखना इजी हो जाता है, ठीक है। तो भाई मैं आपको ना स्टार मार्क भी करवा दूंगी कि कौन सी बुक्स ज़्यादा पूछी हुई है, तो आप उसे ज़्यादा एम्फोसिस के साथ याद रख सकते हो। फाइन, अब तो थैंक करोगे ना मुझे इस वीडियो के बाद। चलो शुरू करते हैं, starting with books and authors of ancient history. Ancient history से शुरू करते हैं, ठीक है। अब हम ट्रांजिशन देखेंगे। अभी जितनी भी बुक्स आएंगी ना वो संस्कृत लैंग्वेज में आपको बहुत ज़्यादा देखे, देखने को मिलेगी, जैसे मुद्र राक्षसा बाय विशाख दत्त, रत्ना राग, रांगनी कल्हाना ने लिखी है, कथा सरित सागर बाय सोमदेवा, कामसूत्रा बाय वत्स्यायना। अच्छा, आपको साथ साथ में स्टार मार्क करके देती हूँ मैं। मुद्रा राक्षसा बहुत बार पूछी गई बुक है, कामसूत्रा पूछी गई बुक है, प्रश्नोत्तर मलिका आपने बहुत एग्जाम्स में देखी होगी, प्रीवियस ईयर खोल के देखो भाई, ये सारी बुक्स आपको मिल जाएंगी। बाय अमोघ वर्ष, अमोघ वर्ष। देखो एक चीज तो है, आप ये कंप्लेन मत करना या ये कमेंट बिल्कुल मत करना कि इसे याद कैसे रखें, है ना, इसे याद कैसे रखें ये नहीं, क्योंकि यार इसका एक ही सोल्यूशन है, that is revision. Revision, multiple revision करते जाओगे ना तो you will get an idea. Maybe आपको बहुत शार्प कभी भी याद ना रहे, but you will get an idea कि हाँ भाई प्रश्नोत्तर मलिका, ऑप्शंस देख के यू विल गेट इट कि अमोघ वर्ष ने ही वो बुक लिखी है। तो यार bring some new problems, bring some new confusions और क्यूरियोसिटीज, ठीक है। इसके अलावा कोई भी कमेंट कर सकते हो। फाइन। स्वपन वसदतम, ये भाषा ने लिखी है। मैंने ये बुक कभी भी किसी एग्जाम में नहीं देखी है, जितना मुझे याद आ रहा है, ठीक है। बुद्ध चरिता इंपॉर्टेंट है बाय अश्वघोषा, नृत्य शास्त्रा बाय भारत, अभिज्ञान शकुंतलम, कालिदास की सारी बुक्स बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी, ठीक है। रघुवंशम जो है, ये कालिदास की बुक्स आपको ऑड वन आउट एनालॉगी में भी देखने को मिल सकती है, ठीक है। अमरकोसा बाय अमर मासा, पंच सिद्धांतिका बाय वराह मिहिरा। देखो अब आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा होगा कि डायरेक्ट पीडीएफ स्किप कर लेते हैं, बट ये सबसे बड़ी गलती होगी। पता है क्यों?
जब मैं भी मतलब I was appearing for exams ना, तब मैं यही करती थी कि पीडीएफ है that is for final final revision, लेकिन मैं मल्टीपल टाइम वीडियोस देखने की कोशिश करती थी, फिर चाहे वो 1.5x या 1.75x करके ही क्यों ना देखनी पड़े। क्यों? क्योंकि जब चीज़ें मल्टीपल सेंसेस से, अ, दिमाग में घुसती है ना, मल्टीपल सेंसेस से, तो याद रखने मेमोरी उतनी ही ज़्यादा शार्प होती जाएगी आपकी, ठीक है। जैसे आप पीडीएफ देख रहे हो तो तब you are just using your brains, मतलब आई सेंसेस की बात करें सिर्फ आईज ही आप इसमें यूज़ कर रहे हो, but when you are watching video ना, और वीडियो भी कैसे आप देखा करो कि अभी this is there is no logic behind कि किसने क्या बुक लिखी है, है ना, कोई लॉजिक नहीं है उसके पीछे, we just have to memorise, इसको बस फैक्ट्स बेस्ड हमें याद रखना पड़ेगा। तो उसमें मैं क्या करती हूँ, जैसे वीडियो चल रही है ना तो मैं साथ साथ बोलते जाती हूँ, अच्छा कि, आ, अमर कोशा बाई अमर महा, पंच सिद्धांतिका बाई वराह मिहिरा, ऐसे बोलते जाएँगे ना तो मल्टीपल सेंसेस, एक तो हमें दिख रहा है आईज के थ्रू इन्फॉर्मेशन आ रही है, हम सुन भी रहे हैं, हियर कर रहे हैं, हम साथ साथ में बोलते भी जाएँगे, है ना, तो स्पीच, ये मल्टीपल सेंसेस अगर आपके यूज होते जा रहे हैं ना, और प्लस वीडियो जो भी चल रही है उसमें हम इधर उधर की भी बहुत सारी बातें करते हैं, तो वो हमें याद रह जाती है कि हाँ इस बुक पे हमने ये बात करी थी, ये बात करी थी। तो इसलिए videos are that beneficial. PDF आप एग्जाम के एक दिन पहले, दो दिन पहले जस्ट रिव्यू करने के लिए रखा करो। हाँ, एक और इंपॉर्टेंट बात मुझे आपको ये बतानी थी कि आपने बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करी कि CURRENT AFFAIRS का क्या, हालाँकि हर एक तारीख को हम पिछले महीने के CURRENT AFFAIRS लाइव कवर करते ही हैं, कहाँ पे, Defence Mania चैनल पे, है ना। बट रोज रोज भी आपको ऐसी क्यूरियोसिटी हो रही थी कि यार पता तो होना चाहिए, तो मैंने ना आपके लिए एक चैनल ही खोल दिया है अलग से, तो आप इसको स्कैन भी कर सकते हो या डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक भी होगी तो आप उसको देख सकते हो, ठीक है, फाइन। अब ये फ्री है, ज़्यादा टेंशन ना लो। रोज़ इसमें मैं क्विज अपलोड करती हूँ और ये बल्ब साथ में देख लिया करो, यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी होता है, ठीक है। तो आप रोज़ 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 टॉपिक के थोड़ा सा टच में भी रहोगे ना तो चीज़ें आपको याद रहेंगी। एमसीक्यू का यही फ़ायदा होता है कि हमें एग्जैक्ट चीज़ ना भी पता हो but we still get an hint, है ना, still get a hint. Okay, चलो इन Ancient History के साथ आगे बढ़ते हैं। बृहत संहिता बाय वराह मिहिरा, ये इंपॉर्टेंट बुक है, ये तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सूर्य सिद्धांता एंड आर्यभट्टा, आर्यभट्टी ऐसे करके आर्यभट्टा ने लिखी है ये बुक, ठीक है। पंचतंत्र विष्णु शर्मा, ये बुक्स ये कितनी बार देखी आपने एग्जाम में, बहुत बार। नीति सरा बाय कमंदका, आई होल प्रशस्ति बाय रवि कृति, इंडिका बाय मेगास्थनीज, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अर्थशास्त्रा, ये अभी भी इतनी ही एप्लीकेबल बुक है बाय कौटिल्य। नाइश नैषाधा चरित्रा बाय श्रीहरा, ठीक है, ओके। मृच्छकटिका बाय शूद्रका, गीता गोविंदा बाय जयदेव, नवरत्न बाय वीरसेना, नाइस।
चरक संहिता बहुत ही ज़्यादा मेडिकल साइंसेस के ऊपर ये बुक है by Charak. Lilavati by Bhaskar two. Harshacharita and Kadambari by Banabhatta बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Okay, Nagananda by Harshavardhana, Ratnavali book पूछी जाती है by Harshavardhana. Okay, Gatha Saptashati by Hala, by Hala. Nitisara by Kamandaka. Ashtadhyayi by Panini बहुत इंपॉर्टेंट है। महाभस्या बाय पतंजलि, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है। अच्छा, पीडीएफ कहाँ मिलेगा? पीडीएफ आपको यहाँ टेलीग्राम Defence Mania App। अच्छा, ये अलग है और ये अलग है, ठीक है। मैंने अभी आपको CURRENT AFFAIRS बताया ना, ये मैंने only for CURRENT AFFAIRS and normal GK games के लिए दिया हुआ है, ठीक है। हाँ, जीके गेम्स मैं यहाँ अपलोड करती हूँ इंस्टा पे, तो एक अच्छी चीज़ हो जाती है ना कि whenever you are opening your Insta तभी भी आपका कोई जीके गेम चल रही है तो इट इज़ ओके। और बाकी भी कोई पर्सनल डाउट्स हैं आप व्हाट्सएप भी कर सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। चलो ठीक है, अब Medieval History पे आते हैं। अब आप देखोगे कि, आ, बुक्स की नाम कैसे कैसे संस्कृत से धीरे धीरे उर्दू काइंड ऑफ होता जाएगा, है ना। तो हमारे लिए प्रोनाउंस करना मुश्किल ही रहने वाला है, फिर भी ट्राई करते हैं। फतूहत ए फिरोज बाय फिरोज शाह तुगलक, ये बुक पूछी जाती है। तबाकत ए नासिरी मिनहाज उर सिराज, किताब उल तहकीक बाय अल बैरूनी, अल बैरूनी की बुक इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है। ये तहकुक अल ही, अ, तहकुक ए हिंद है, और यहाँ पे किताब, अ, फी ताकीक, ये दोनों बुक्स इंपॉर्टेंट रहेगी। नो सिपीर बाय अमूर, आमिर, आमिर खुसरो की बुक्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Amir Khusro is very important personality in history. Okay, Ibn Battuta Kitab ul Rihla, और फिरदौसी ने लिखी है शाहनामा। मुझे एक और टॉपिक बहुत ज़ोर से याद आ रहा है कि ये जितने भी ट्रैवलर्स थे, फॉरेन ट्रैवलर्स थे, सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि वो कौन से कंट्री से बिलोंग करते हैं। दूसरा क्वेश्चन आता है कि उन्होंने कौन सी बुक्स या कौन सा लिटरेचर लिखा हुआ है, ठीक है, जो हम अभी पढ़ रहे हैं। तीसरा क्वेश्चन आता है कि वो किन की राइन में आए थे, जैसे इब्न बतूता किसके टाइम पे आए थे, फिरदौसी किसके टाइम पे आए थे। तो ये फॉरेन ट्रैवलर्स का टॉपिक है ना, मैं एक अलग वीडियो में कवर करूंगी जो आपके एग्जाम में पक्का एक क्वेश्चन देखने को मिलता है, ठीक है। तो इस तरीके से छोटे-छोटे टॉपिक्स विल किल इट, ऐसे हम लेते जाएंगे लेते जाएंगे, ठीक है। आप कमेंट करके भी बता सकते हो कि आपको अपकमिंग नेक्स्ट टॉपिक कौन सा चाहिए। हालांकि मैं आपको सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करा दूंगी, बट अपकमिंग नेक्स्ट क्या चाहिए ये आप बता सकते हो मुझे, तो मैं उसी पे डायरेक्ट वीडियो बनाने के, अ, प्रोसीजर में लग जाऊंगी, ठीक है। ओके, इब्न बतूता ने सफ़रनामा या रहला भी लिखी है, और आमिर खुसरो की इंपॉर्टेंट बुक्स है तुगलकनामा बहुत इंपॉर्टेंट, खजाइन उल फतू और खामसा हो जाएगी, ठीक है। फिर चदायन बाय मौलाना दाऊद, हुमायूं नामा बाय गुलबदन बेगम, ये इनकी बहन ही थी, है ना। भावार्था दीपिका बाय ज्ञानेश्वरा, तुजुक ए जहांगीरी बाय जहांगीर, बहुत इंपॉर्टेंट, तारीख ए शेरशाही बाय अब्बास सारवानी। अब आएंगे Modern History के। अब हम है ना इंग्लिश या हिंदी में आ चुके हैं, तो अब प्रोनाउंसिएशन में आई गेस बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, है ना। पहले संस्कृत थी, फिर उर्दू, अब हिंदी और इंग्लिश में हम आ चुके हैं। Modern History बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक्स यहाँ से आप देखोगे, जैसे Mahatma Gandhi our father of nation ने कौन सी बुक्स लिखी है? Young India, Harijan, Navjivan, Hindu Swaraj, my experiments with truth, ये तो इनकी ऑटोबायोग्राफी है। केस केसरी नहीं, सॉरी, यहाँ तक महात्मा गांधी ने लिखी हुई है बुक्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर आते हैं बाल गंगाधर तिलक, इन्होंने लिखी है केसरी, ये एक न्यूज़पेपर है बेसिकली, ठीक है। द मराठा और गीता रहस्य बाल गंगाधर तिलक ने। जवाहरलाल नेहरू जो हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, है ना, प्राइम मिनिस्टर, इन्हीं ने ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन भी लिखा है। देखो ये मेरा तरीका होता है, ठीक है, कि जब एक चीज़ सामने आ रही है तो उससे एसोसिएटेड जितने भी कनेक्टिंग डॉट्स हैं उसको आप कनेक्ट कर लो, तो आपको इससे आपकी मेमोरी बार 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 रिफ्रेश होती जाएगी। क्योंकि देखो ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन अभी आपकी मेमोरी में कितना पीछे चला गया होगा, क्योंकि अगर आपने रिसेंटली नहीं देखा होगा तो ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन तो याद कर लो तुरंत से, इन्होंने ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन रखा, फिर उसके बेसिस पे हमारा है ना कॉन्स्टिट्यूशन बेसिकली प्रियम्बल बना, कॉन्स्टिट्यूशन बना, है ना। तो और कितनी कौन सी कौन सी कौन सी चीज़ एसोसिएटेड है, इन्होंने हेड किया था 1929 का कांग्रेस सेशन, है ना, कहाँ पे हेड किया था, लाहौर में हेड किया था, है ना। और उसी टाइम पे पूर्ण स्वराज की मांग हुई थी, पूर्ण स्वराज, और हमने डिक्लेयर किया था कि हम 26 जैन 1930 को अपना इंडिपेंडेंस डे मनाएंगे, बट दैट नेवर हैपेंड। उन्होंने, अ, यू नो, अ, इंडियन फ्लैग भी फहराना शुरू कर दिया रावी नदी के पास, है ना। ये सारी चीज़ बैकवर्ड, आप बैकवर्ड इंजीनियरिंग करोगे ना तो मेमोरी शार्प होती जाएगी और आपको स्पॉट पता चल जाएगा कि आपको कहाँ याद नहीं है। और ऐसे पढ़ने से डिस्ट्रैक्शन भी कम होता है। आप बोलते जाओ और लिखते जाओ, लिखते जाओ, ऐसे कनेक्टिंग डॉट्स करते जाओ, ठीक है। इससे आपको बहुत हेल्प होगी। ऐसे करके आप बहुत कुछ, बहुत बड़ा पोर्शन मल्टीपल टाइम रिविजन कर सकते हो, ठीक है। जैसे, अ, for the same purpose मैंने CDS के लिए भी स्टार्ट किया है। CDS के लिए मैं ऐसे ही Video Notes स्टार्ट कर रही हूँ, ठीक है। Video Notes आप Defence Mania App पे चेकआउट ज़रूर करना, क्योंकि CDS की जो जीके है वो बहुत खतरनाक है भाई, बहुत ज़्यादा वास्ट है और याद रखना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। तो इसी तरीके से ओनली इंपॉर्टेंट, ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि ओनली इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के मैं इस तरीके पूरे Video Notes कवर कर रही हूँ। तो भाई अब आपको जीके के लिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आ, उसके आप ऐप पर ही चेकआउट कर लेना, आपको दिख जाएगा वहाँ पे रिकॉर्डेड कोर्सेज के अंदर आपको मिल जाएगा, ठीक है। उसे ज़रूर देखना, सीडीएस जीके आसान बात नहीं होगी, देख लेना, ठीक है। फिर जवाहरलाल नेहरू ने ही मेरी कहानी लिखा है। मौलाना अबुल कबा-, कला-, कलाम आज़ाद ने लिखी है अल हिलाल। इंडिया विंस फ्रीडम बहुत बार एग्जाम में देखा गया है। गुबारे खातिर, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Unhappy India by Lala Lajpat Rai, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब मुझे ये बताओ, अगर आपको याद हो, लाला लाजपत राय की डेथ कैसे हुई और कौन से ईयर में हुई, ठीक है, ओके, ठीक है। India divided by doctor Rajendra Prasad, ये कौन थे? ये हमारे फर्स्ट प्रेसिडेंट थे, है ना, इंडिया के फर्स्ट प्रेसिडेंट रह चुके हैं। हाँ, चलो और थोड़ा सा बैकवर्ड जाएं तो प्रेसिडेंट का आर्टिकल कौन सा होता है? आर्टिकल 52 हो जाता है, ठीक है। जितने भी सीरियस वाले बच्चे हैं उनको तो भाई पूरा याद होना चाहिए क्या क्या पावर्स होते हैं इनके, इनका इलेक्शन का तरीका क्या होता है, वाइस प्रेसिडेंट से कौन सा है। अभी मैं नहीं लेके जा रही हूँ वरना इस वीडियो में आप पागल हो जाओगे, ठीक है। बट मैं आपको तरीका बता रही हूँ कि रिविजन किस तरीके से होना चाहिए, ठीक है। चलो, hints for self culture by Lala Hardayal, Bengali, ये अगेन एक न्यूज़पेपर है जो कि लिखा है सुरेंद्रनाथ बैनर्जी ने। A nation in making again by Surendranath Banerjee. Veer Savarkar ने लिखा है war of Indian independence. Raja Rammohan Roy by, अ, उन्होंने लिखा है संवाद कौमुदी, ठीक है। इन्होंने कौन सी कम्युनिटी की स्टार्टिंग की थी? ब्रह्मो समाज। चलो बताओ ये सही है या गलत है, ब्रह्मो समाज है या कुछ और है, ठीक है। Dadabhai Naoroji, poverty and un British rule in India, इनको क्या बोला जाता था? Grand old man of India. यार इसी तरीके से मुझे लग रहा है स्टैटिक जीके के कितने क्वेश्चन आपके एक ही वीडियो में खत्म होते होंगे, है ना, ठीक है। गोपाल कृष्ण गोखले नेशन इन्होंने लिखा है। दीन बंधु मित्र ने नील दर्पण लिखा है, ये बुक मैंने देखी है कहीं, अब मतलब कहीं मतलब पेपर में ही देखी है। सुभाष चंद्र बोस ने लिखा है इंडियन स्ट्रगल के बारे में। मदन मोहन मालवीय ने लिखी है अभ्युदय और हिंदुस्तान लीडर। यार आई रियली रियली वांट कि मैं ये सारी बुक्स पढ़ूं। चलो 2024 का एम बना देते हैं कि इन सारी बुक्स को है ना धीरे धीरे पढ़ना शुरू ज़रूर करेंगे। यही तो हमारी फंडामेंटल ड्यूटी भी है, है ना। आप बोलोगे कि मैम फिर शुरू हो गई यार, कहाँ से कहाँ पहुँच जाती हैं। क्या है हमारी फंडामेंटल ड्यूटी कि ये जो भी फ्रीडम स्ट्रगल है और फ्रीडम फाइटर्स हैं, इनके स्ट्रगल को हमेशा हमें याद रखना चाहिए, उनसे इंस्पायर होना चाहिए और उन, उनको आगे भी बढ़ाना चाहिए। This is one of the fundamental duty also. Part का नाम बता दो, कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल ड्यूटी कौन से पार्ट में मेंशन्ड है, ठीक है, ओके। भारत दुर्दशा बाय भारतेंदु हरीशचंद्र। दयानंद सरस्वती ने लिखी है Satyarth Darpan. India for Indians by Chittaranjan Das. अब सारी रविंद्रनाथ टैगोर की बुक्स, रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में एक और क्वेश्चन क्या आ सकता है, he is the first Indian to get the Nobel prize literature में, राइट, ठीक है। इन्होंने बुक्स लिखी है Gitanjali, home in the world, Gora, hungry stones, Chandalika, Visarjan. अभी यार है ना CURRENT AFFAIRS में भी चल रहा है, इनकी जो, अ, यूनिवर्सिटी है विश्वा भारती है ना, विश्वविद्यालय ऐसे करके है, अ, इनकी जो यूनिवर्सिटी है, इन्होंने एक बैक्टीरिया को आइसोलेट किया है जो बेसिकली सॉइल ग्रोथ में हेल्प करता है, ठीक है। और इन बैक्टीरिया का नाम इन्हीं के ऑनर में रख दिया गया है, रविंद्रनाथ टैगोर के ही ऑनर में रख दिया है। वो भी क्वेश्चन आ सकता है, वो CURRENT AFFAIRS का क्वेश्चन है, मैंने वो चैनल पे ही क्विज अपलोड किया हुआ है, तो आप ज़रूर उसको देख लेना, ठीक है। वो मैं Defence Mania पे नहीं डाल रही हूँ क्योंकि यार सारी चीज़ें मिक्स मर्ज हो जाती है ना, फिर मैसेजेस मिस हो जाते हैं कि इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, इंपॉर्टेंट पीडीएफ, सारी इसमें चीज़ जा रही है, तो क्विज के क्वेश्चंस बीच बीच में आप बहुत सारी चीज़ें मिस कर सकते हो। तो भाई CURRENT AFFAIRS क्विज जब आप मन बना लो कि चलो आज CURRENT AFFAIRS पढ़ना है, तो उस चैनल को ही खोल लिया करो, ठीक है। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। केशव चंद्र सेन ने लिखी है वाम बोधिनी और इंडियन मिरर। अरविंदो घोष, चलो मुझे ये बताओ कि ये एक एक्सट्रीमिस्ट थे या मॉडरेट थे? कांग्रेस का भी है ना अपना एक अलग ही इम्पोर्टेंस है, इसके अलग क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इम्पोर्टेंट सेशन हो गया, या तो फर्स्ट कौन थे प्रेसिडेंट, फर्स्ट वुमेन कौन थी, फर्स्ट इंडियन प्रेसिडेंट कौन रह चुके हैं, इनके जो सेशंस थे उसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई है ना। 1905 के सेशन में क्या हुआ, 1916 वाले सेशन में क्या हुआ, ये सारी चीज़ें, 1929 वाले सेशन में क्या हुआ, ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पे हम अलग वीडियो बनाएंगे, ठीक है। अच्छा, आप तो मुझे बताने वाले थे ना कमेंट में कि next what next, next topic आपको कौन सा चाहिए, जिसमें ज़्यादा दिक्कत होती हो ना वो पहले लिखना, ताकि उसको हम पहले कंप्लीट कर लेंगे तो आपको थोड़ा सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन भी होगा।
चलो ठीक है, हम क्या पढ़ रहे थे? अरविंदो घोष की बुक पढ़ रहे थे, Karmayogi, Yugantar, Savitri, life divine, essays on Gita और वंदे मातरम। क्लियर? चलो ठीक है। मोहम्मद इकबाल ने लिखी है तराने हिंद और बागे बांगे दारा। ठीक है। एनी बेसेंट न्यू इंडिया, इन्होंने, चलो नहीं, नहीं लेके जाती हूँ, इट्स ओके, इट्स ओके, नहीं लेके जा रही हूँ, बहुत मन कर रहा है, रुको। थियोसोफिकल सोसाइटी, इसके साथ कौन एसोसिएटेड था, चलो बता दो मुझे, हु एनी बेसेंट के साथ। चलो, काल बाई परांजपे, कॉमरेड, ये अगेन एक न्यूज़पेपर ही रह चुका है बाय मोहम्मद अली, और हमदर्द भी, ठीक है, ओके। ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने सोम प्रकाश लिखा है, मोतीलाल नेहरू ने इंडिपेंडेंट लिखा है, Motilal Nehru plus C R Das, यार नहीं रहा जा रहा मुझसे, हो ही जा रहा है। Motilal Nehru plus C R Das, याद करो कौन सी पार्टी थी, स्वराज पार्टी। यू नो आपका, आपके मुझे लग रहा है पचास से ज़्यादा तो स्टैटिक जीके के वन लाइनर्स निकल ही गए होंगे। स्वराज पार्टी कौन से ईयर में, नाइनटीन ट्वेंटी फाइव में, याद करो, है ना। ये मोतीलाल नेहरू इनके हेड थे, फाउंडिंग मेंबर्स में आते थे, इनके अंडर में Jawaharlal Nehru was coming, but he was not agreed with what Swaraj party was doing. तो उन्होंने अपना एक अलग ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन बनाया जो काफ़ी हद तक हमारे कॉन्स्टिट्यूशन से मैच करता है, इंस्पायर्ड बाय ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन आप कह सकते हो। दादा भाई नाराओजी ने लिखा है रस्ट गुफ्तगूर, शिशिर कुमार घोष ने अमृत बाजार पत्रिका, भोगा राजू पताभी सीतारमैया, इन्होंने हिस्ट्री ऑफ कांग्रेस के बारे में लिखा। Indian unrest is written by Valentine Chirol. Anand Math बहुत बार बुक देखी गई है by Bankim Chandra Chattopadhyay. Devi Chaudhurani by Bankim Chandra Chattopadhyay. This is the current affairs group which I was talking about. इसे स्कैन भी कर सकते हो या डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी आपको मिल जाएगा। फाइन, क्लियर। चलो दिस इज इट। ये बुक्स इंपॉर्टेंट है, इसको रिवाइज जरूर कर लेना। एज आई सेड कि दोबारा वीडियोस को वन पॉइंट फाइव या वन पॉइंट सेवन फाइव एक्स करके जरूर देख लेना। You will find the P D F in the Telegram group also, not in this group, Defence Mania वाला ग्रुप, ठीक है। And also do let me know next topic कौन सा चाहिए आपको। बाकी तो I will see you in the next video. Till then good bye and जय हिंद।